नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। जुड़ गया हूं मैं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. 3 अगस्त बढ़ गए हैं आगे सावन शुक्ल षष्ठी तक। कैसा रहने वाला है आज का दिन, आज क्या करके आप कुछ शुभ स्थिति को प्राप्त कर सकते हैं, इसी जानकारी के साथ आइए शुरुआत कर देते हैं आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। श्रावण माह शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि है आज। चंद्रमा कन्या राशि में, नक्षत्र हस्त रहेगा और योग रहेगा सिद्ध। तदनुसार दिनांक 3 अगस्त दिन बुधवार। राहु काल का समय दोपहर 12 से 1:30 और गुलिक काल का समय सुबह 10:30 से 12 बजे तक। भैया राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र आपको वर्जित कर देते हैं, लेकिन गुलिक काल कहता है कि आप कुछ आरंभ कर सकते हैं, ये आपके लिए शुभ समय होगा। मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा बीतेगा इसकी सटीक भविष्यवाणी अब आपके सामने लेकर उपस्थित हो रहा हूं। आइए शुरुआत करते हैं। मेष राशि, कुछ उलझने आज विचलित करेंगी, जिससे शिक्षा से विमुखता रहेगी। व्यापार दिव्य है, अवसर अच्छे देगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए रास्ते खुलेंगे, नई नौकरी की संभावनाएं हैं। सरकारी क्षेत्र तनाव में है, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं है। दाम्पत्य जीवन असली आनंद देगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। आज पत्नी के साथ विचार सम रहेंगे। लव लाइफ अनोखी स्थिति में है, परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं, मुश्किलों का हल है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और लीवर की प्रॉब्लम दिखती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज किसी छोटे बच्चे को कुछ टॉफी चॉकलेट दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है, इरादे बताने नहीं किसी को। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत 66। वृषभ राशि, परिस्थितियों से जूझकर आज एक अलग पहचान बनाएंगे। पढ़ाई अच्छी चलेगी। व्यापार रिस्क लेना भारी पड़ेगा, आज कुछ न कुछ उठापटक बना रहेगा। प्राइवेट सेक्टर एक अलग तरह से आपको ट्रीट करेगा।
काम की स्थिति बहुत सुदृढ़ है। सरकारी क्षेत्र में अवसर अच्छे मिल रहे हैं, परमात्मा की कृपा है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को कुछ विशेष अवसर स्वतः मिल जाएगा। दाम्पत्य जीवन की स्थिति में आज कुछ भूकंप आ सकता है। एक दूसरे को समझने का प्रयास करिएगा, ज़्यादा अवरोध ना आने पाए। लव लाइफ अच्छा रहेगा, मानसिक शांति मिलेगी, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में किडनी की समस्या और आंखों की समस्या दिखाई देती है। क्या प्रयोग करना चाहिए? किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज तनाव नहीं लेना है। शुभ रंग आपके लिए ब्राउन, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, मानसिक रूप से आज कुछ अच्छा कर लेंगे जिससे पढ़ाई में मन लगने लगेगा। आज किसी तरह का ऐसा अवरोध नहीं है जिसको लेकर कहीं से भी चिंता करने की आवश्यकता हो। दाम्पत्य जीवन बताएंगे हम। व्यापार, बिजनेस में रिस्क लेना सकारात्मक रहेगा। बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत मजबूती देगा, अवसर अच्छे मिलेंगे, किसी तरह की दिक्कत दुराव नहीं है। सरकारी क्षेत्र में कुछ अनोखे अंदाज में आप आगे बढ़ेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत मजबूती दे रहा है। आज प्रमोशन की भी स्थिति बन सकती है। दाम्पत्य जीवन अवसर के लाभ के साथ रिश्ते में मजबूती दे रहा है। आज एक दूसरे को समझने के प्रयास सफल होंगे। लव लाइफ में तनाव बढ़ सकता है, स्थितियां आपके पक्ष में नहीं है। लव लाइफ आप पर आज भारी पड़ेगा। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम दिखाई देती है। मिथुन राशि के लिए क्या प्रयोग करना चाहिए आज? आज किसी जरूरतमंद को दवा का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि मिथुन है तो अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत छप्पन, फिफ्टी सिक्स। कर्क राशि, शिक्षा में आज मजबूती है, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में कोई दोष नहीं। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में रुके कार्य गतिमान हो रहे हैं, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज बहुत शुभ स्थिति में है, हर तरह से आगे बढ़ेंगे आप, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र उलझनों में रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। कर्क राशि, दाम्पत्य जीवन की स्थिति को लेकर के आज अपने आप को सुधारने का प्रयास करिएगा।
आपके अंदर की कमियों के कारण कुछ स्थितियां विपरीत हो रही हैं। लव लाइफ बहुत अच्छा है, परिस्थितियां आपके पक्ष में है, मुश्किलों का हल है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन माइग्रेन, घुटना और पेट की दिक्कत दिखाता है। क्या उपाय करना चाहिए कर्क वालों को? उल्टी हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़क लीजिएगा। क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि कर्क है तो आज लंबी यात्रा ना करिएगा। शुभ रंग बैगनी, भाग्य प्रतिशत 58, अट्ठावन। सिंह राशि, आपके लिए आज कई रास्ते खोलेगी प्रकृति। कुछ विशेष लाभ के अवसर बन रहे हैं। पढ़ाई बहुत अच्छी है, शिक्षा में कोई दोष नहीं है। व्यापार दिव्य स्थिति में है, बिजनेस अच्छा करेंगे, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए मुश्किलों का हल देगा। प्राइवेट सेक्टर में लाभ हर कदम पर होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर के आपको सजग रहने की आवश्यकता है। गवर्नमेंट सेक्टर कुछ दिक्कतें भी दे सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और पति के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। आज का दिन लव लाइफ में कुछ नए पहचान करा सकता है। लव लाइफ को लेकर के आपको नया परिचय प्राप्त करना होगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या आज दिखती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? ओम हंग हनुमतये नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज उधार लेना नहीं है। शुभ रंग केसरिया, भाग्य प्रतिशत 64। कन्या राशि, दिनांक 3 अगस्त, दिन कैसा बीतेगा भैया? पढ़ाई के लिए आज जो जो सोचेंगे आप, आप उसके हिसाब से सेट कर लीजिएगा। बैठिए, इत्मीनान से, तबीयत से पढ़ाई करिए, दिन अच्छा है। व्यापार के लिए थोड़ा सा मेहनत करना होगा और दोस्तों का साथ लेना पड़ेगा। बिजनेस भी अच्छा चल जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं तो आज थोड़ा मन खिन्न रहेगा, मन नहीं लगेगा काम में। कुछ उलझने अचानक आपको परेशान कर रही है और ये सिर्फ आप जानते हैं। सरकारी क्षेत्र अद्भुत अवसर देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और पति के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ क्या पूछना है, परिस्थितियों के साथ कदम बढ़ाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है?
ओम गंगणपतये नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है, आज काला रंग अवॉइड करना है। सफेद रंग की शुभता में छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। तुला राशि, दिनांक 03 अगस्त, शिक्षा पूर्ण है, पढ़ाई में कोई रुकावट परेशानी नहीं है, अच्छी तरह से आप कदम बढ़ा रहे हैं। व्यापार में भी रुके कार्य गतिमान होंगे, बिजनेस अच्छा चलेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छे अवसर दे रहा है, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किलें आएंगी, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन दिव्य अनुभूति कराएगा, दाम्पत्य जीवन में हर प्रकार से शुभता मिलती रहेगी। लव लाइफ आपके लिए एक अलग परिचय दे रहा है। लव लाइफ को लेकर के आपको जितना सकारात्मक होना है उतना हो जाइएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंख, कमर दर्द और हार्ट की प्रॉब्लम देता है। उपाय क्या करना है? किसी जरूरतमंद को आज दवा का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी नहीं करनी है। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, अनोखा अवसर है, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप, लाभ होता जाएगा। व्यापार काम में मन लगेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा, प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी रहेगी। सरकारी क्षेत्र को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। गवर्नमेंट सेक्टर आपको आज थोड़ा सा तनाव दे सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, बच्चों का साथ प्राप्त होगा, ससुराल से रिश्ता मधुर करने का प्रयास सफल होगा। लव लाइफ, यहाँ पर आज कुछ ब्रेकअप जैसा मामला फील होगा। अचानक कुछ स्थितियां आपके प्रतिकूल हो रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? प्रयोग के तौर पर किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। ऑरेंज कलर शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य है। क्या नहीं करना है? आज अपने रहस्य बताने नहीं है। धनु राशि, दिनांक 03 अगस्त, पढ़ाई पूर्ण है, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है, बच्चों का सुख है, व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में हर तरह से आपको शुभता मिल रही है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा अवसर देगा, प्राइवेट सेक्टर में लाभ होगा। सरकारी क्षेत्र दिव्यता है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक फल दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में आज जो शुभता थी वो मैरिड लाइफ में शुभ स्थिति को और बढ़ा देगी। स्वास्थ्य के मामले में और लव लाइफ, लव लाइफ में आज कुछ अच्छा करने की चाह पूरी करेंगे, अवसर मिलेगा और लव लाइफ बहुत अनुकूल है, किसी तरह की समस्या नहीं आ रही, हर तरह से आप शुभ स्थिति में हैं।
स्वास्थ्य, माइग्रेन, आंख, डाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना है आज? पीला रंग धारण कर लीजिएगा। और क्या नहीं करना है? अपने राज बताने नहीं है किसी को। पीले रंग की शुभता में 50% का भाग्य आपके साथ। मकर राशि, पढ़ाई में आज कुछ उलझन थी, लेकिन आप उसको ठीक कर सकते हैं। शिक्षा को आगे लेकर चलिए। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है, उनके कार्य गतिमान हो रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता प्राप्त हो रही है। प्राइवेट सेक्टर में आपको लाभ के अवसर बनेंगे। सरकारी क्षेत्र कुछ विशेष उपलब्धि देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आगे बढ़ते जाएंगे। दाम्पत्य जीवन बहुत शुभ है, हर तरह से लाभ हो रहा है। पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा सेट हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में और लव लाइफ, लव लाइफ में आज उलझन है। किसी पुरानी बात को लेकर के विवाद की स्थिति आ सकती है। आज अपने मन पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। लव लाइफ में स्थितियां विकराल रूप ना लें, अलगाव ना हो जाए, इसके लिए शांत रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले पर देखा जाए तो आंख, माइग्रेन और किडनी की समस्या बनी रहेगी। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि मकर है? आज एक काला धागा अपने पास रख लीजिएगा, शाम को कहीं पौधे के नीचे डाल दें। और क्या नहीं करना है आज? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। काले रंग की शुभता में 57% का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में कोई दोष नहीं है। व्यापार दिव्य स्थिति में है, बिजनेस में लाभ होता जाएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए शुभता देगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र में कुछ विशेष उपलब्धि स्वतः अर्जित करेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में कोई रुकावट परेशानी नहीं होगी। आज बड़े काम की तलाश पूरी होगी, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का सानिध्य प्राप्त हो रहा है, मानसिक मजबूती मिल रही है। लव लाइफ थोड़ा सा मुश्किल पैदा करेगा। लव लाइफ को लेकर के आपको सजग कर रहा हूं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? आज कुंभ राशि वालों को किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? चंचलता नहीं दिखानी। बादामी रंग की शुभता में 51% का भाग्य। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई अच्छी चल रही थी, अच्छी चलती रहेगी, शिक्षा में सुधार होगा। व्यापार के लिए कुछ नया काम ले सकते हैं आज। आज पार्टनरशिप टिक जाएगी। प्राइवेट सेक्टर में कुछ परिस्थितियां आपके पक्ष में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज मुश्किल पैदा कर रहा है। सरकारी क्षेत्र में दिव्य अनुभूति है और गवर्नमेंट सेक्टर आपको कुछ अच्छा कर ही जाएगा। दाम्पत्य जीवन शुभ होगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, लेकिन लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। आज आरोप प्रत्यारोप की झड़ियां लग जाएंगी। डेट पर जाना कैंसिल करें तो बेहतर होगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो दांत और किडनी की समस्या अभी भी बना हुआ है। प्रयोग के तौर पर आज हरी रुमाल आज अपने पास रखें। क्या नहीं करना है, दूसरों से उम्मीद नहीं करना। हरे रंग की शुभता में इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जान लेते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष सा अक्षर वृषभ मा, मिथुन खा अक्षर कर्क पा, सिंह दा अक्षर कन्या बा, तुला गा अक्षर वृश्चिक धा, धनु ज अक्षर मकर चा, कुंभ रा अक्षर मीन वा। ये शुभ भाग्याक्षर है। सादे चौकोर कागज पर लिखते हुए अपने पास 24 घंटे के लिए रख दीजिएगा। अगले दिन इसको कहीं पौधे के नीचे डाल दीजिए। आज की सक्सेस की, सफलता की कुंजी क्या है वो लीजिए। उल्टे पांव पर थोड़ा सा गुलाब जल छिड़क कर और फिर घर से प्रस्थान करिए। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है और बर्थडे है उसके लिए प्रयोग, जिसका बर्थडे है अगस्त, शुभकामनाएं। दो बच्चों की शिक्षा में मदद करके तीन पीपल के पौधे कहीं लगा दीजिएगा। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, किसी कन्या की शादी में मदद करके दो लोगों को भोजन कराइए और गौ माता को हरा चारा दीजिएगा। बस इतना काम, छोटा सा और पूरी तरह से शुभता। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। 11 तारीख तक कभी हमसे GHAZIABAD मिल सकते हैं और उसके बाद Lucknow 12 और 13 तारीख। बहुत बहुत शुक्रिया। आपका शुभ दिन हो, मंगलकारी हो। और हाँ, हमारा वो याद है ना आने वाली फिल्म मासूम सवाल, देखना ना भूलिएगा आपके बगल के सिनेमा घर में आगामी 5 अगस्त से। नमस्कार।